हेलो फ्रेंट्स एक बाद फिर से स्वागत आप सभी का स्मार्ट काउंटिंग आरसनर की यूट्यूब चैनल पर मैं मोन सुधार स्मार्ट कम्प्यूटर स्राइसिनिगर से फ्रेंट्स आज की इस वीडियों हम बात करेंगे उन स्टुडेंट्स के बारे में जो अभी प्रजैन टायमें टेली वीजी या अधर अकांटिंग सोफ्ट्वेर चलाना सीख रहे हैं या फिर अभी टेली, वीजी या अधर अकांटिंग सोफ्टवेर सीखने की कोई प्लानी कर रहे हैं और वे स्टुडेंट से only टेली, वीजी या अधर अकांटिंग सोफ्टवेर सीख कर एक professional, एक senior accountant या एक expert accountant बनने का सपना देख रहे हैं दो तो friends, आपसी request है, इस type के student इस वीडियो को last तक पूरा देखना और इस वीडियो में आपको बताऊंगा आपको एक professional और एक perfect accountant बनने के लिए सबसे पहले क्या कुछ सीखना जुरूरी है तो friends, वीडियो शुरू करने से पहले आपसी request है, अभी तक आपने इस channel को subscribe नहीं किया है तो channel को आप subscribe जुरूर कर लें और bell icon का button प्रेस करके all notification पर जुरूर क्लिक कर लें ताक कि मारे आने वाड़ी हर नई नई वीडियो का notification आपको समय समय पर मिलता रहेगा तो friends, शुरू करते हैं, आज का ये वीडियो तो friends, जब भी कोई pressure students daily या busy सीखने के लिए किसी institute में जाके अपना admission लेता है accounting course के लिए, तो उसके पिछे दो reason होते हैं पहला reason, भी वो students अपने इच्छा के उनसार वो course कर रहा है भी उसे पता है, भी मुझे एक professional accountant, एक perfect accountant या एक tax का एक perfect accountant मुझे बनना है और दूसरा reason ये हो सकता है, भी वो अपने friends या अपने relative से या रिस्तेदारों से recommendant किया हुए है यानि उसे किसी रिस्तेदार या किसी friends ने उसे ये बोल दिया भी भाई आप टेली या वीजी ये accounting course कर लो आप और आपको मैं मेरी company में as accountant की job दिलवा दूँगा तो friends जब भी फ्रेसर students किसी institute में जाके अपना admission लेता है तो उसे बिल्कुल कुछ भी नहीं पता होता मुझे क्या सिखना चाहिए और क्या मुझे सिखाया जा रहा है जोकि उसे कुछ भी मालूम नहीं है अब वो depend करता है इंस्टूट वालों पे भी वो उसको सही तरीके से सिखा रहे है टेली या बीजी या उसे केवल टाइम पास करवा रहे है तो friends कई बार ऐसा होता है जब कोई students टेली के लिए अपना admission ले लेता है किसी institute में तो तब उसे कोई friends या कोई उसका कोई रिस्तेदार ये बोल कर परिशान कर देते हैं आजकल तो सबसे ज़्यादा company है जो टेली या यूज़ करती है बहुत बार ऐसा भी होता है बिए students टेली या बीजी दोनों ही सीख रहा होता है तो उसे कोई अलगी friends मिल गया या उनने कोई अलगी रिस्तेदार मिल गया तो उन्हें ये बोल दिया भी आप काँ टेली या बीजी सीख रहे हो आप ये accounting software सीख लो मारी company में तो सबसे ज़्यादा ये accounting software यूज़ होते हैं अगर आप ये accounting software सीख लोगे तो आपको मैं मेरी company में accounting की job दिला दूँगा तो इसी तरीके से उसे अलग-लग type के friends उसको मिलते जाएंगे अलग-लग type के रिस्तेदार उसे मिलते जाएंगे हर अलग-लग अपने software उसको recommended करते जाएंगे तो students सबसे ज़्यादा परिशान यही हो जाते हैं भी अब करें तो क्या करें तो friends अब हम बात करते हैं असली मुदे की वी एक फ्रेसर स्टुडेंट्स को सबसे पहले professional accountant बनने के लिए और एक perfect accountant बनने के लिए क्या कुछ सीखना चाहिए और टेली और वीजी सीखने का सई तरीका क्या है तो friends आज की इस वीडियो में मेरा accounting के 15 सालों का experience आपके सामने में share कर रहा हूँ अगर आप professional accountant बनना चाहते हो तो आप सबसे पहले टेली या वीजी सीखने का जो आपके mind में अभी ख्याल आरक है उसे आप निकाल दीजिए यानि कि आप अपने mind में ये मत रखो भी मुझे टेली या वीजी सीखने है क्योंकि टेली वीजी accounting के सबसे पुराने software है तो इसलिए हर एक students की जुवान पर आया है तो सबसे पहले आपसे मैं request करूँगा आप टेली या वीजी सीखने का अगर आपके mind में ख्याल है तो आप उसे बिल्कुल निकाल दीजिए और आपको टेली वीजी सीखने से सबसे पहले accounts के जो basic rules होते हैं वो आपको सीखना compulsory होते है प्रेंट्स सबसे पहले तहम है यह पता होना जीये होती है उसे है और कैसे उसको create करते है तो यह सब कुछ आपको basic नोले जोना चीजिए और उन सब vouchers की journal entry क्या बढ़ेंगी वो सबसे पहले आपको अनिक कमपल सरी है क्योंकि प्रेंट्स आप जब Tally या वीजी जब सीख रहे होते हो तो हर software की screen पे उनके shortcut दी होते है मानले जिए आप Tally software यूज़ कर रहे हो लेकिन आपने जो entry वहाँ पर करी है वो किसी real business voucher से अगर आपने नहीं करी है आपके सामने age पर books की entry आप कर रहे हो यानि कि जो Tally की books हती है और books में जो example दी होते हैं उसी type की entry आप repeat कर रहे हो लेकिन आप जब भी किसी company में age accountant की आप job करने जाओगे तो आपके सामने books knowledge आपको नहीं दिया जाएगा वहाँ पर इस type के real business आपके vouchers है जो आपके सामने दिये जाएंगे आपको इन vouchers के पैचान करके आपको entry करनी होती है तो friends अगर आपने जिस institute पे टेली या बीजी अगर आपने सिक है और real business के real vouchers के साथ अगर आपने practice करी है तो आपको कहीं भी कोई problem होने वड़ी नहीं है अगर आपने age पर book सुनो लेज लिया हो है तो आपको बहुत मुश्किल का सामना करना पड़ेगा जब आप किसी company में age accountant post के लिए आप apply करोगे तो तो friends मैं हर वीडियो में यही बात बोलता हूँ भी आप किसी institute में अगर आप टेली बीजी सीखने के लिए जा रहे हो तो वहाँ पर सबसे पहले आपको यह जानने भी वहाँ पर मुझे सही तरीके से टेली बीजी सीखाया जा रहा है या नहीं जा रहा तो इसकी जो पहचान करने का तरीका वो यही है भी अगर आपने जिस दिन एडमिसन लिए यह टेली यह वीजी के लिए और आपको पहले दिन ही टेली सीखाना शुरू कर दिया भी इसमें company create करो इसमें आप lasers create करो आप इसमें stock item create करो तो इसका मतलब वहाँ पर आपको books knowledge ही दिया जा रहा है जो कि आपका time और आपका पेसा दोनों बरबाद होएगा यानि कि उस instructor और आपको बिना किसी vouchers की practice के साथ ही आपको टेली का complete course करवा दिया और आपको certificate दे दिया तो friends ये आपके लिए बहुत मुस्किल होएगी तो अगर किसी institute पे अगर आप प्रवेस कर रहे हो तो वहाँ पर आपको टेली या बीजी सीखाने से 10 या 15 या 20 दिनों तक आपको real business vouchers से आपको practice करवाई गई हो वह vouchers बनते कैसे हैं इसके journal entry क्या बनेंगी यानि कि पूरा एज manual accounts आपको पहले सिखाया जा रहा है या नहीं जा रहा अगर आपको manual accounting सिखाया जा रही है वहाँ पर विसाई तरीके से इसके vouchers कैसे बनते हैं प्रवेस vouchers कैसे create के जाते हैं उसके journal entry कैसे बनेंगी हम उसकी day book कैसे त्यार करेंगे day book के बाद उसकी laser में पोस्टिंग कैसे करेंगे और laser में पोस्टिंग करने के बाद इसका हम trial balance यान कि तलपट कैसे बनाए जाता है उसके बाद books की finalization कैसे होगी यान कि trading count कैसे बनेंगा profit and loss count कैसे बनेंगा balance sheet कैसे बनेंगी कौन सा laser है जो trading count का part है कौन सा laser profit and loss count का part है कौन सा laser balance sheet का part है उसके बाद में GST की return कैसे त्यार होती है जो आपने vouchers त्यार की है उस vouchers के दार पे आपके GST की return कैसे त्यार होगी GSTR 3B कैसे त्यार होगी GSTR 1 कैसे त्यार करोगी GSTR 2 कैसे त्यार करोगी GSTR 4 कैसे त्यार होगी उस्से vouchers यानि कि जो आपने manual vouchers जो बनाई है अपने आतों से उन्हीं voucher से आपको टेली या वीजी जो भी आप accounting software से शेख रहे हो उसमें आपको अच्छी तरीके से practice करवाई जा रही है तो अगर आपने टेली या वीजी इस मलब कोई भी accounting software आपने real business की vouchers के साथ अगर आपने practice करके सिखिया है तो आप किसी भी company में किसी भी type का अगर आपको accounting software मिल जाएगा तो आपको कोई भी परिशानी आपको नहीं होगी आप से request है आप software के पिछे मत भगो आप accounts को सिखो accounts का base आपको मजबूत होना चीए मान दीजी आज आज आपने किसी इंस्टूट से टेली भी सिख लिया बीजी भी सिख लिया लेकिन जिस company में आपने job के लिए apply किया है वहाँ पे नहीं तो टेली software यूज दोता नहीं प्रब्लम नहीं होएगी अगर आप बिना practical के टेली भीजी सीख रहे हो चाहिए फिर आप टेली भीजी counting software सीख लो चाहिए इसके साथ आप 50 accounting software और सीख लो इसका आपको कोई benefit नहीं मिलेगा बिना practice के सबसे ज्यादा accounting में जुरूरत होती है वो practice की ही होती है तो friends आज का य आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन का बटन भी जरूर पैस कर लें ताकि मारी आने वाड़ी हर नई नी वीडियो का नोटिक वेसे ना आपको